Hello student, कल एक update निकल के आया, Supreme Court में देली के एक student ने PIL को दाखिल किया और PIL को दाखिल करने का purpose यही था कि offline classes start की जाएं, बच्चे सारे school जाना start करें और online classes को off किया जाएं इन सारी चीजों पे बहस करते हुए जो Supreme Court है उसने अपना decision दिया और decision में बोला है कि वो court यानि Supreme Court कि अभी भी किसी भी बच्चे को pressurize नहीं कर सकता कि बच्चे school जाएं और school में जाके पढ़ाई करें तो यह उनके अधिकारों के यानि rights के against है कि बच्चे से बोलना कि वो school जाके पढ़ाई करें और by chance अगर problem आ गई तो उसके लिए responsible कौन होगा बाइचास करोना बढ़ जाए तो उसके लिए responsibility कौन लेगा इन सारी चीजों को देखते हुए Supreme Court ने अभी इस condition को करना यानि offline पढ़ाई करने के लिए अपनी तरफ से जो necessary condition है उसको apply नहीं किया है मतलब जरूरी नहीं है कि school जाके ही पढ़ें जो बच्चे online पढ़ाई करना चाते हैं या जिन state में online class चल रही है बच्चे उस जगे online class लें और जहां पे offline चल रहे हैं वहां पे offline लें बच्चों के लिए कोई pressure नहीं ठीक है वो किसी भी तरह से पढ़ाई कर सकते हैं और वैसे जादतर state में देखा होगा अब school open हो गए है कुछ ही एक दो state केरल की तरफ है जैसे महारास्त के कुछ school है वो अभी पूरी तरह से open नहीं हुए है आगे कोई update आएगा वो हम लिखे आएंगे okay thank you